Hello everyone, good afternoon. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जेवोर जेल के बारे में। एजेलिक एसिड इसके अंदर ट्वेंटी परसेंट है और इसके कई सारे यूज होते हैं। अगर किसी को हल्के फुल्के मुहासे होते हैं या सूजन होती है चेहरे पर तो उस कंडीशन में इसे लगाया जाता है और ये टॉपिकल है, ये ध्यान रखिए, इसे हम ओरली नहीं ले सकते हैं। ये मेडिसिन केवल और केवल स्किन पर लगाने के लिए होता है। तो ये कंपनी का बहुत अच्छा मेडिसिन है और ये क्रीम फॉर्म में आता है, फॉर्म्स फॉर्म होता है उस वाले फॉर्म में भी आता है, जेल या जेली फॉर्म में भी आता है। इसके कई सारे यूज हैं। ये क्या करता है, जो मुहासे का जो बैक्टीरिया होता है हमारी स्किन में, उस बैक्टीरिया को मारकर और स्किन के जो छिद्र होते हैं उन्हें साफ रखकर हमारी स्किन को हेल्दी रखने में मदद करता है। देखिए इसके अंदर एजेलिक एसिड ट्वेंटी परसेंट है, ओके, और ये एक्सटर्नल यूज है, ये हमेशा ध्यान रखिए। अब इसको यूज करने से पहले कुछ चीज़ों का ध्यान रखें, जैसे किसी दवा का अगर आप उपयोग करते हैं और अगर आपको यूज करना है तो अपने डॉक्टर से सलाह लें कि कितना हमें यूज करना है, ये ध्यान रखिए। दूसरा, अगर किसी मेडिसिन से आपको एलर्जी है या ये देखिए कि इस दवा को लेने से आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है या नहीं हो रही है, कोई भी प्रॉब्लम अगर होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाएं। बच्चों के केसेस में कोशिश करें जिनकी उम्र बारह साल से कम है उनको नहीं देना चाहिए एजेलिक एसिड, किसी भी प्रकार से नहीं देना चाहिए, चाहे वो फॉर्म में हो या जेल हो या फिर क्रीम फॉर्म में हो। वृद्धावस्था में भी आ, थोड़ा सा उपयोग सीमित दिशा में करें। अगर जो प्रेगनेंसी लेडीज़ हैं उनको भी कोशिश करें कि न दें। इसके कई सारे साइड इफ़ेक्ट्स भी देखने को मिलते हैं। अगर आ, इसका डोज प्रॉपर ना हो, इसको अगर ज़्यादा लगाया जाए या समय समय सीमा से अधिक लगाया जाए तो इसके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। अब इस दवा को लगाने के साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं? देखिए, हल्की सी स्किन में जलन हो सकती है, चुभन चुभन या फिर झुनझुनी हो सकती है, स्किन में सूखापन आ सकता है, हल्की खुजली हो सकती है, लाल आ, हल्के से रैशेस आ सकते हैं या फिर स्किन पर छाले हो सकते हैं, पपड़ी जम सकती है, ठीक है, त्वचा उखड़ सकती है हल्के फुल्की। इस तरह के साइड इफ़ेक्ट्स इसके देखने को मिलते हैं। लेकिन कई सारे ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो अभी तक देखने को नहीं मिले हैं, करेक्ट। तो ये दवा जो है ये हल्के फुल्के मुहासों को कम करने में मदद करता है। अगर आप शॉर्ट टाइम के लिए यूज करते हैं तो ये बेहद ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर किसी को मुहासे हैं, हल्का फुल्का मुहासों के साथ में स्वेलिंग है, सूजन है, उसे कम करने में ये काफ़ी ज़्यादा मददगार मेडिसिन होता है। ध्यान रहे, यूज करने से पहले डॉक्टर से ज़रूर।